Hello everyone, welcome to this video and my name is Aman Trivedi. So in this particular video series we are learning uh, Word Power Made Easy by uh, Norman Lewis. इस किताब को हम लोग पढ़ रहे हैं। हमने पिछले video में सेशन नंबर 29 तक कर लिया था। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, और अगर आप इस video की pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऐप ओपन करिए, ऐप डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पेड क्लासेस में जाइए, वहां से कंप्लीट इंग्लिश बैच में जाइए, व्यू डिटेल्स में जाइए, यहाँ से आप इंग्लिश वाले सेक्शन में जाइए, यहाँ से आप vocabulary वाले सेक्शन में जाइए, आपको इस तरीके से ढेर सारी पीडीएफ वीडियोस मिल जाएंगी, वहां से आप pdf एक्सेस कर सकते हो और वीडियोस भी आप एप्लीकेशन पर देख सकते हो। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। अगर आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करना चाहते हो तो R B E learning dot com, R B E learning dot com ये हमारी वेबसाइट है, आप इससे प्रैक्टिस, इस पे जाकर मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हो। प्रीवियस ईयर के मॉक टेस्ट हमने यहाँ पर फ्री में प्रोवाइड किए हुए हैं। साथ ही साथ अगर आपने ऑफिसर्स बैच ज्वाइन नहीं किया तो आप ऑफिसर्स बैच ज्वाइन कर सकते हो, लिंक ऐप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, एप्लीकेशन पर जाके आप ये बैच परचेज कर सकते हैं, ऑफिसर्स बैच। ठीक है, इसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स मिल जाते हैं, <clears throat> आपको एवरीथिंग आपको एक बैच के में मिल जाता है। पर्टिकुलर इंग्लिश का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। This is a English batch, इसमें आपको कंप्लीट इंग्लिश मिल जाती है, from zero to hero everything आपको यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, इसके अलावा हमारी प्लेलिस्ट है, आप इसे भी इन इस, इसको एक्सप्लोर कर सकते हो। कंप्लीट ग्रामर का crash course है, आप इसे एक्सप्लोर कर सकते हो। इसके अलावा मल्टीपल अदर कोर्सेज हैं हमारे, जिन प्लेलिस्ट है जिनको आप देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। हमने पिछले video में जो वोकैब पढ़ी थी एक बार इसका क्विक रिवीजन करेंगे और उसके बाद हम लोग आज के सेशन को आगे बढ़ाएंगे। ठीक है, तो चलिए पहला वर्ड हमारा है वेंट्रिलोक्विस्ट। ठीक है, पहला वर्ड हमारा है वेंट्रिलोक्विस्ट। वेंट्रिलोक्विस्ट हमने पढ़ा था। वेंट्रिलोक्विस्ट का मतलब मैंने आपको बताया था वो आर्टिस्ट, ऐसे आर्टिस्ट जो आ, ऐसे आर्टिस्ट जो आपके पेट से आवाज निकालते हैं, ऐसा लगता है, इस प्रकार के जो आर्टिस्ट जो इस प्रकार का डमी लेकर बोलते हैं उन्हें वेंट्रिलोक्विस्ट कहा जाता है। इसके अलावा कोलोकियल मैंने बताया था, ऐसी ऐसे शब्द जो आम बोलचाल की भाषा में प्रचलित हैं, जरूरी नहीं कि वो एकदम फॉर्मल इंग्लिश में सही हो, उसे हम कोलोकियल टर्म्स कह देते हैं। इसके अलावा सरकमलोकेशन होता है किसी बात को घुमा फिरा के कहना। ठीक है, इसके आगे आता है हमारा वर्ड लैकोनिसिटी। लैकोनिसिटी मैंने बताया था, लैकोनिक कहना मतलब कम शब्दों में अपनी बात को रख देने को कहते हैं आपका लैकोनिसिटी। इसके अलावा कोजेंट मतलब बताया था appealing forcefully to remind the और रीजन। ठीक है, मतलब बहुत ही कोजेंट रीजन देना, बहुत ही आ, अपनी बात को बहुत अच्छे से रखना कि आपकी आर्गुमेंट्स को लोग मान लें। इलोक्वेंट स्पीकर कहते हैं जो बहुत अच्छा बोल लेता है उसे इलोक्वेंट स्पीकर कहा जाता है। मैग्नीलोक्वेंट होता है जो बहुत ही छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ा के पेश करता है आपका इंडियन मीडिया। ग्रैंडिलोक्वेंट होता है फेंकना, मतलब बहुत बढ़ा चढ़ा के अपनी बात को बताना। इसके अलावा वर्बोज होता है जो बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग करता है। इसके बाद में हमने वॉल्यूबल पढ़ा था जो बहुत अधिक बोलता है। आफ्टर that हमने पढ़ा था आपका गैरुलस, टॉकेटिव, वॉल्यूबल, वर्बोज, इन सभी का मतलब होता है बहुत अधिक बोलने वाला। ठीक है, इसके अलावा हमने रिसेंट में अभी नई vocabulary सीरीज शुरू करी है एप्लीकेशन पर, ऑफिसर्स बैच में या इंग्लिश के बैच में आपको वो video दिख जाएंगे, अगर आपने वो नहीं देखने शुरू किए तो वो भी आप देख सकते हो। मैग्नीलोक्वेंट होता है जो बहुत ही <clears throat> ज्यादा बढ़ा मतलब बन के बोलता है और अपने आप को बहुत ही बम्बैस्टिक स्टाइल में बोलता है, दैट इज मैग्निलोक्वेंट। मैग्नानिमस होता है उदार हृदय वाला, जो बहुत ही लिबरल है, उदार हृदय वाला है। मैग्नेट होता है बिजनेस मैग्नेट, बिजनेस मैग्नेट का मतलब हो जाता है जो अपने क्षेत्र का काफी बड़ा आदमी है, उसे हम बिजनेस मैग्नेट या फिर मैग्नेट कह देते हैं, ठीक है। चलिए, इसके अलावा हमने पढ़ा था मैग्नीफाई। मैग्नीफाई होता है किसी छोटी सी चीज को बड़ा करके दिखाना, क्या होता है मैग्नीफाई करना, ठीक है। इसके बाद में हमने पढ़े थे वर्ड आपके मैग्निफिशिएंट, बहुत अच्छे के सेंस में आ जाता है magnificent. Magnitude is a person of great size, extent मतलब जिसकी वैल्यू है। मैग्नम होता है large bottle of wine. Magnum opus होता है किसी का कला का बहुत बड़ा कार्य, that is called magnum opus. Verbal होता है शाब्दिक, वर्ड से रिलेटेड हो जाता है। वर्बैटिम शब्दशः के लिए आ जाता है। वर्बियज जो बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग। रिवॉल्व किसी के अराउंड घूमना, ठीक है। इसके बाद में हमने इन्वॉल्व पढ़ा था, किसी भी चीज में इन्वॉल्व होना, पार्टिसिपेंट होना। इवॉल्व होना धीरे धीरे ग्रो होने के लिए हो जाता है। आफ्टर दैट हमने सेशन नंबर 27 करा था, इसमें वेंट्रिलोक्विस्ट हमने ये सब पढ़ लिए थे। इसके अलावा वेंट्रिकल, ऑरिकल ये हार्ट के पार्ट्स हैं, ये भी पढ़ लिया था। Avuncular like an uncle, very kind. Dorsal view पीछे का व्यू हमने पढ़ा था। एंडोर्स करना, किसी को सपोर्ट करना, पैट्रोनाइज करना। वोसीफेरस हो जाता है बहुत ही पुरजोर तरीके से अपनी बात रखना, आउटक्राई करना। सोमनीफेरस जो नींद लाता है, सोपोरोफिक। इंसोमनियाक जो नींद आ, मतलब जिसे नींद नहीं आती है उसे इंसोमनिया कहते हैं। सोमनैम्बुलिज्म नींद में चलने की बीमारी को सोमनैम्बुलिज्म कहा जाता है। एम्बुलेटरी वॉक करना बूढ़े लोगों के लिए, परएम्बुलेटर जो ये डिवाइस होती है बच्चों को वॉक कराने के लिए, और परएम्बुलेट करना वॉक करने के लिए ही सिंपली आता है। एम्बल लेजर आराम से वॉक करना है। एम्बुलेंस एवरीबडी नोज। अगला आता है हमारा प्रियम्बल। प्रियम्बल संविधान की प्रस्तावना के लिए कहते हैं। सोपोरोफिक नींद इंड्यूसिंग हो जाता है। इसके अलावा इनआर्टिकुलेट जो अपने आप को अच्छे से एक्सप्रेस ना कर पाए, आर्टिकुलेट का करेक्ट एंटोनिम हो जाता है ये, आर्टिकुलेट जो अच्छे से एक्सप्रेस करे। इसके बाद में सेशन नंबर 28 Martinet, ऐसा खड़ूस बॉस जो बहुत ज़्यादा अपने ऑर्डर्स को मनवाता हो। Sycophant होता है जो बहुत ही तलवे चाटने वाला, बहुत ज़्यादा एक तरीके से चापलूस। Dilenttante होता है जो अपने कार्य को बहुत ही एमेचरिशली करता है, प्रोफेशनली नहीं कर रहा। Virago विक्शन शुरू, लड़ाकू महिला जो सबको बताती रहती है क्या करना चाहिए। Chavunist होता है, मेल Chavunist हो गया जो मेल को बहुत ज़्यादा सुपीरियर मानता है, कंट्री के सेंस में Chavunist हो जाता है। जिंगोइज्म के सेंस में कि वो अपने कंट्री को बहुत सुपीरियर मानता है। मोनोमेनिया किसी एक चीज को लेकर पागलपन है। Iconoclast मूर्तिभंजक जो पॉपुलर बिलीफ्स को तोड़ता है। इसके अलावा atheist who doesn't believe in God. Lecher होता है बहुत ही लेचरस के सेंस में आ जाता है, man who is always thinking about sex. और इसके अलावा हमने Hypochondriac पढ़ा था, जो व्यक्ति अपने आप को बीमार समझता रहता है, उसे लगता है कि मुझे कुछ हो जाएगा, कुछ बीमार हो जाएगा, अपने बारे में एक्सेसिव ख्याल रखता है, उसे Hypochondriac कहते हैं। इसके बाद में हमने ये सारे वर्ड्स देख लिए थे। Now we are going to do question number session number 29, ठीक है। हमने वर्ड पढ़ रखा है Sycophant. Sycophant एवरीबॉडी नोज, हमने सभी हमने पढ़ा है Sycophant क्या होता है। Sycophant हम कहते हैं ऐसे व्यक्ति को जो तलवे चाटता है, दूसरे व्यक्ति को खुश करने की कोशिश करता है just to gain some advantage over him. उसे लगता है कि यदि मैं किसी को, किसी ऐसे व्यक्ति को जो हाई पोजीशन पे है उसे खुश कर लूंगा तो उस, मुझे उससे कुछ एडवांटेज मिल जाएगी, तो ऐसे व्यक्ति को हम Sycophant कहते हैं। ठीक है, तो हमने सेशन नंबर 29 तक हमने पिछले video में कर लिया था, तो ये this have also been discussed already. ठीक है, ऑलराइट, ये हो गया था हमारा। के बाद में आता है हमारा डायफेनस हो जाता है, ऐसा फैब्रिक जिसके आर पार दिख जाता है। Dilenttante सबको डिस्कस कर लिया हमने, आगे बढ़ते हैं। और टायरो नोवाइस नया होता है, वर्टिसो कला के क्षेत्र में बहुत ही अच्छा व्यक्ति, बहुत ही बढ़िया। Virago विक्सन शुरू बता दिया मैंने, पैट्रियाटिक जो अपने कंट्री का को देशभक्त, शॉविनिज्म मैंने पहले ही बता दिया आपको। के बाद में पैट्रीमनी होता है, पेरेंट्स से जो फादर से जो इनहेरिट करी गई मनी है। पैट्रोनिमिक होता है, फादर के साथ में आपका नाम जो रहता है। एंटोनिम अपोजिट और सिनोनिम पता है, होमोनिम सेम साउंड करने वाले नेम, पैटर पैटर्निटी लीव मतलब फादर बनने से रिलेटेड हो गया। इसके अलावा पैटर्नलिज्म, ऐसी गवर्नमेंट जो बताती है कि आपको करियर क्या करना है, सब कुछ आपके लिए डिसीजन वही लेगी, उसे पैटर्नलिज्म टाइप की गवर्नमेंट कहते हैं। पैट्रियार्क होता है जहां पे मेल सुपीरियरिटी होती है और male is the head of family, that is patriarchal society. Parricide parents की हत्या। इसके अलावा मैट्रियार्क मदर से रिलेटेड हो जाता है आपका। आफ्टर दैट मैट्रियार्क मतलब जहां पे मातृ सत्ता हो रही है। मैटरनिटी मदर बनने से संबंधित हो जाता है। इसके अलावा मैटरनल मदर के साइड के सारे रिश्तेदारों के लिए आएगा। मैट्रॉन हेड नर्स को कह सकते हैं आप। इसके अलावा अल्मा मीटर जहां से आप पढ़ के आए हैं। मैट्रिमनी होता है, मैट्रिमोनियल साइड शादी से रिलेटेड। मैट्रीसाइड मदर की हत्या, सुसाइड खुद की हत्या हो जाता है। आफ्टर दैट हमारा होता है आपका फ्रेट्रीसाइड ब्रदर या फिर सिस्टर की हत्या। सोरोरिसाइड बेसिकली सिस्टर की हत्या। फ्रेट्रीसाइड भाई की हत्या के लिए आता है। होमिसाइड इंसान की हत्या के लिए आता है। रिगिसाइड राजा की हत्या के लिए आता है। यूक्सोरिसाइड वाइफ की हत्या के लिए आता है। मैरिटीसाइड आपके मैरिटीसाइड स्पाउस की हत्या के लिए हो जाता है। आफ्टर दैट इन्फेंटिसाइड बच्चे की हत्या के लिए होता है। जीनोसाइड पूरी की पूरी रेस या नस्ल की हत्या आप कर दें। पैरिसाइड पेरेंट्स की में से किसी एक की हत्या। ठीक है, सेशन नंबर 29 तक हमने पिछले video में देख लिया था, यहां तक जो पढ़ा हमने पिछले video में कर रखा है। Now we are going to talk about new words and session number 30। तो इसमें हमारे वही वर्ड्स कुछ कुछ रिपीट होंगे और उसके बाद हम नए वर्ड्स भी पढ़ेंगे। तो हमने पढ़ा है फ्रैटर। फ्रैटर मतलब होता है ब्रदर। ठीक, तो अब देखो यहाँ पर फ्रैटरनाइज, मैंने आपको बताया अगर किसी में आई जेड ई लगता है तो वह व बनने लगता है। ठीक है, तो फ्रैटरनाइज का मतलब क्या होता है? To behave in a friendly manner, specially towards somebody that you are not supposed to be friendly with. तो फ्रैटरनाइज का मतलब हो गया आप किसी के साथ में फ्रेंडली हो रहे हैं। वो लड़कों का चलता है ना कि और भाई क्या हाल है, तो हर बात में भाई भाई करने लगते हैं हम, तो दैट इज कॉल्ड आपका फ्रैटरनाइज। ओके।
ऑलराइट, सो फ्रेटरनाइज मतलब हो जाता है बेसिकली आप किसी के साथ में फ्रेंडली हो रहे हैं, to behave in a friendly manner specially towards somebody that you are not suppose to be friendly with. ऐसा व्यक्ति जिसके साथ आप फ्रेंडली नहीं हैं, आप उसके साथ मित्रवत व्यवहार करने की कोशिश कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड फ्रेटरनाइज करना, ठीक है। फ्रेटर्नल, फ्रेटर्निटी, फ्रेटर्निटी के लोग हैं मतलब मेरी कम्युनिटी के लोग हैं, फ्रेटर, जैसे <clears throat> मान लो आप डॉक्टर हैं तो आपकी फ्रेटर्निटी के लोग मतलब जो डॉक्टर्स हैं, दैट इज फ्रेटर्निटी। तो सिनोनिम एसोसिएट करना, chum, company. It is usually unwise to fraternise with your employees, मतलब ये अच्छा नहीं है आप अपने एम्प्लॉइज के साथ में फ्रेटरनाइज करें, you, you be friendly with them, that is called fraternise करना, ठीक है। So fraternise means to behave in a friendly manner specially towards somebody with whom you are not supposed to be friendly with, ठीक है। तो फ्रेटरनाइज, फ्रेटर से बना, ब्रदर से भाई बनाना, उस सेंस में आ जाता है। अगला है सोरोर। सोरोर मतलब मैंने क्या बताया, सिस्टर, तो सोरोरिटी हो जाता है बेसिकली। फ्रेटर्निटी इज भाईचारा, सोरोरिटी हो जाता है बहनचारा, ठीक। A social club of female undergraduates is sorority, ठीक है। So every year Mary would meet with her sorority sisters to reminisce about their college year. Reminisce मतलब एक तरीके से मेमोराइज या याद करने से संबंधित हो जाता है हमारा, ठीक है। सो, सोरोरिटी मतलब हो गया आपका सिस्टर से, uh, के सेंस में हो जाता, मतलब फीमेल फ्रेंडशिप के सेंस में आ जाता है। यूक्सोरियस होता है वाइफ, तो यूक्सोरियस मींस वाइफ, तो यूक्सोरियस का तात्पर्य क्या हो गया, a person who is excessively devoted to one's wife, ऐसा व्यक्ति जो वाइफ के लिए एकदम एक्सेसिवली डिवोटेड हो, मतलब जिसे हिंदी में हम कह देते हैं ना जोरू का गुलाम, ठीक है, दैट इज कॉल्ड आपका यूक्सोरियस। यूक्सोरियस मतलब हो जाता है जोरू का गुलाम, जो बिल्कुल वाइफ के लिए हंड्रेड परसेंट डेडिकेटेड है, जो वो बोलती है वो करता है, जो everything is according to her only. So her husband was was uxorious and she had no children, यानी कि जो उसका हस्बैंड था वो बहुत ही यूक्सोरियस था, बहुत ज्यादा उसके प्रति लगाव में रहता था, उसे यूक्सोरियस कह देते हैं। एडजेक्टिव हो जाता है यूक्सोरियल, यूक्सोरियसली और यूक्सोरियसनेस, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मैरिटस। मैरिटस मतलब हस्बैंड या स्पाउस। सो मैरिटल मतलब हो जाता है मैरिटल रिलेशन, मतलब ऑफ और relating to the state of marriage, marriage से रिलेटेड हो जाता है आपका मैरिटल, ठीक। अब याद रखना है कॉन्जुगल मतलब भी आपका मैरिटल हो जाता है, कॉन्यूबियल, कॉन्यूबियल ही हो जाएगा, मैरिड हो जाता है। Antonym non marital, could you ask you about your marital status, क्या आपके शादी के स्टेटस के बारे में मैं पूछ सकता हूँ, तो मैरिटल रिलेटेड टू मैरिज हो जाता है, ठीक। प्री मतलब बिफोर और मैरिटस मतलब हस्बैंड या शादी। तो प्री मैरिटल, प्री मैरिटल मतलब हो गया, प्री मतलब पहले, शादी। तो pre marital something which is happening before marriage is called pre marital, ठीक है। तो Raghu and Asha are experiencing pre marital jitters before their arranged marriage. मतलब जिटर्स मतलब थोड़ा सा नर्वसनेस होना, हेजिटेंसी फील करना। तो प्री मैरिटल मतलब शादी से पहले, प्री मतलब पहले, मैरिटल मतलब related to marriage. So happening before marriage, शादी से पहले जो कुछ है that is called pre marital, ठीक है। रेक्स या फिर रिजिक मतलब, रेगिस मतलब होता है किंग, ठीक है। सिमिलर साउंड करने वाला वर्ड है रिजिक। रिजिक होता है आपका जैसे rejig before elections in Congress. तो रिजिक मतलब हो जाता है कि पूरी उथल पुथल होगी, किसी के रोल्स बदले जाएँगे, किसी को कोई दूसरा रोल दिया जाएगा, किसी को कोई दूसरा रोल दिया जाएगा, दैट इज कॉल्ड रिजिक, ठीक है। So to completely organise again that is called rejig, ठीक। तो हाँ, तो रिजिक या फिर रिगिस मतलब होता है किंग आपका। हमने वर्ड यहाँ लिखा हुआ है टायरानोसोरस। टायरानोसोरस मतलब है बेसिकली आप डायनासोर के लिए आ जाता है, large carnivorous bi bipedal dinosaur having enormous teeth with knife like serrations is called Tyrannosaurus. Tyrannosaurus rex was a large carnivore, ठीक है। अब आते हैं रिजिक पे, तो इसी से रेक्स से बनता है regal. Regal cinema, regal party hall बहुत अक्सर लिखा होता है। तो रीगल मतलब हो जाता है टिपिकल ऑफ अ किंग और queen and therefore impressive. तो something which is related to king और queen and that is impressive because obviously वो राजा या फिर रानी का है तो ऑब्वियसली इंप्रेसिव ही होगा। तो रीगल मतलब हो जाता है रिलेटेड टू किंग और क्वीन। सिनोनिम हो जाता है किंगली या फिर मोनार्कल, ठीक। She looks very regal because she is wearing a grand dress, मतलब वो काफी रॉयल लग रही है, काफी रीगल लग रही है, looks like a queen. You can instead of saying some that you are looking like a queen, आप कह सकते हो she is looking very regal. Regal मतलब because she is wearing a grand dress. तो रीगल मतलब हो जाता है आपका बहुत ही ज्यादा ग्रैंड, बहुत ही ज्यादा लाइक किंग और क्वीन, इस सेंस में आप रीगल का प्रयोग कर सकते हो। अगला शब्द आता है हमारा रीगल से related regalia. Regalia is also very important word. अक्सर आपने देखा होगा रिगालिया पैलेस, बैंकेट हॉल्स के नाम, होटल्स के नाम अक्सर रिगालिया रहते हैं। So the emblems of insignia of royalty, especially the crown, scepter and other ornaments used at coronation. So all that is called regalia. तो जो भी कोरोनेशन यानी कि राज्याभिषेक के समय जो भी क्राउन है, आपके जो भी ऑर्नामेंट्स हैं, बाकी जो चीजें पहनेंगे, all that is called regalia. One word substitution में कई बार पूछा गया है, तो इसको इंपॉर्टेंट है याद रखना regalia. It's all the emblems, insignia at the time of coronation, चाहे वो क्राउन हो, चाहे वो कुछ भी कपड़े हों, ऑर्नामेंट्स हों, all that is called regalia. The regalia is important to uh, works with a long history, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है मेनिया। मेनिया मतलब होता है मैडनेस, मतलब पागलपन। मोनोस मतलब होता है वन, ठीक।
वर्ड है हमारा मोनोमेनिया। मोनो मतलब एक, मेनियाक मतलब पागलपन। A person who is extremely interested in only one thing, often to such a degree that they are mentally ill. मतलब किसी एक चीज के प्रति पागलपन होना, पागल होना इस एक्सटेंट तक that you feel that they are mentally ill, बिल्कुल पागल ही हो जाए, that is called आपका मोनोमेनियाक। ठीक है, so he was monomaniac who was not entirely responsible for his actions. Adjective हो जाएगा मोनोमेनियाकल, मोनोमेनियाकल। ठीक है, तो a person who is extremely interested in only one thing up to an extent that uh, you feel they are mentally ill. तो मोनोमेनिया किसी एक चीज को लेकर पागलपन हो जाना, that is monomania. ठीक, अगला है डिप्सा। डिप्सा मतलब होता है थर्स्ट, मतलब प्यास, मेनिया मतलब पागलपन। इसी से वर्ड बनता है, it's a very important word, dipsomania. Dipsomania मतलब प्यास को लेकर पागलपन, मतलब पीने को लेकर पागलपन। और अगर हम इन जनरल कहें कि वो पी के आया है तो आप क्या समझते हो कि he has he was he was drunk, इसका मतलब आप क्या समझते हो कि ही हैज कंज्यूम्ड अल्कोहल। तो डिप्सो का मतलब भी हो गया कि पीने से रिलेटेड हो गया, तो डिप्सोमेनिया जो अल्कोहल पीने का आदी है। So an uncontrollable craving for alcoholic liquors, शराबी के लिए जो शब्द आता है वो आता है डिप्सोमेनिया, यानी कि uncontrollable craving for alcoholic liquors is called dipsomania. तो I hope he is not a dipsomania और डिप्सोमेनिया, मतलब मैं आशा करता हूं कि वह एक शराबी नहीं होगा, डिप्सोमेनिया नहीं होगा, पागलपन नहीं होगा। ठीक, तो डिप्सोमेनिया का मतलब हो गया शराबी या फिर शराब के प्रति लगा, लगाव, पागलपन एक प्रकार से। अगला वर्ड है हमारा मेनिया। मेनिया मतलब पागलपन। इसके इस तरीके से कई सारे मेनियाज हम देखेंगे। क्लेप्टो, क्लेप्टो मतलब होता है थीफ, क्लेप्टो मतलब होता है थीफ या फिर चोर। तो क्लेप्टो मतलब हो गया चोरी, मेनिया मतलब पागलपन। तो क्लेप्टोमेनिया का तात्पर्य हो गया an irresistible impulse to steal in absence of any economic motive, यानी कि kleptomaniac, she is kleptomaniac and she is she has kleptomania, मतलब आपको चोरी करने की आदत है। आपका मकसद ये नहीं होता है कि मैं ये पांच रुपए की चीज चुरा लूंगा तो मेरी पांच रुपए बच जाएंगे, नहीं, ये पागलपन होता है। एक फिल्म आई थी सत्यजीत, एक सॉरी एक नेटफ्लिक्स पे एक वेब सीरीज आई थी रे नाम से, उसमें एक एपिसोड था जिसमें मनोज बाजपेयी थे और एक वो जो टीवीएफ वाले एक्टर है जो अक्सर फादर बनते टीवीएफ के, वो थे। तो उसमें उनको क्या था, क्लेप्टोमेनिया ही था, मतलब वो चुरा लेंगे चीज, उन्हें नहीं मतलब है कि उससे उन्हें कुछ बेनिफिट होगा या नहीं होगा, उससे उन्हें कुछ फायदा होगा नहीं होगा, उससे पैसे बचेंगे नहीं बचेंगे, that's not important for them. उनको आदत है बस चुराने की, that is called dipsomania, sorry kleptomania. ठीक है, सो क्लेप्टो जब भी आएगा उसे चुराना ही कैसे, चुराने से रिलेटेड ही आएगा। इसी से एक और वर्ड बनता है क्लेप्टोक्रेसी।
तो क्लेप्टो मतलब चुराना हो गया, क्रेसी मतलब रूल, तो क्लेप्टोक्रेसी का मतलब हो गया चोरों का शासन, मतलब करप्ट लोगों का शासन, ठीक है। तो क्लेप्टोमेनिया समझ गए। ऐसे ही ब्रेकिंग बैड में जो हैंक होता है, जिन लोगों ने देखी होगी वो समझ पाएंगे, हैंक की जो वाइफ है उसे भी क्लेप्टोमेनिया होता है, <clears throat> मतलब वो चुरा लेती है चीजों को, ठीक है। So kleptomania is a mania for stealing things, चीजों को चुराने की जो पागलपन है दैट इज क्लेप्टोमेनिया। अगला है पायरोज। तो पायरोज मतलब फायर, ठीक, पायरोटेक्निक्स मतलब पटाखे, फायर। तो पायरोमेनिया मतलब हो जाता है जिसे आग लगाने की की बहुत मजा आता है, ठीक है। So all the aunties in the house, तो पायरोमेनिया मतलब जिनको आग लगाने में बड़ा मजा आता है, तो उसे पायरोमेनिया कहेंगे। तो pyromania doesn't throw away the last three matches. Pyromania जिसे आग लगाने में बहुत ही इंटरेस्ट आता है, बहुत ही मजा आता है, दैट इज पायरोमेनिया। अगला है इंसेंडो या इंसेंसस। इंसेंडो या इंसेंसस, इसका मतलब भी होता है मैडनेस, ठीक। तो वर्ड बनता है इंसेंडरी। इंसेंडरी, इंसेंडरी, इंसेंडो या इंसेंडरस से ही बन रहा है, इंसेंसस से ही बन रहा है, मतलब क्या बताया, पागलपन। तो इंसेंडरी का मतलब हो गया आग लगाने का जो पागलपन है, दैट इज कॉल्ड आपका इंसेंडरी, ठीक है। सो इंसेंडरी इज आग लगाने का पागलपन, ठीक, आग लगाने का जो पागलपन है दैट इज कॉल्ड इंसेंडरी, ठीक। इसमें जो रूट वर्ड है वो आपका इंसेंडर आ जाता है, इसका जो रूट वर्ड है इंसेंडर है, जिसका मतलब ही होता है फायर से रिलेटेड। तो इंसेंडरी मतलब हो गया फायर, आग लगाना, डिजाइंड टू कॉज फायर, जैसे कुछ ऐसी चीज जिससे आग लग सकती हो उसे कहते हैं इंसेंडरी, ठीक है। Something which is designed to cause fire is called incendiary, ठीक। एक और वर्ड होता है आर्सनिस्ट। आर्सनिस्ट क्या करता है, आग लगाता है, ठीक है। आर्सनिस्ट मतलब जो आगजनी कर रहे हो, सरकारी पब्लिक प्रॉपर्टी को आग लगा रहे हो, उन्हें आर्सनिस्ट कहा जाता है, ठीक। आर्डो या आर्सस मतलब आग लगाना, तो वर्ड वही आ गया। आर्सनिस्ट मतलब a criminal who illegally sets fire to property, यानी कि जो चीजों पे आग लगा रहा है, सरकारी प्रॉपर्टी पे आग लगा रहा है, किसी के घर पे आग लगा रहा है, उसे आर्सनिस्ट कहा जाता है, ठीक है। आर्सनिस्ट में may harbour a grudge against the company, ठीक है। सो आर्सनिस्ट मतलब हो गया आपका जो आग फायर कॉज करता है, फायर लगाता है, उसे आर्सनिस्ट कहा जाता है, ठीक है। मेनिया मतलब हमने क्या बताया, पागलपन। मेगाज मतलब क्या होता है, मैंने ग्रेट बिग, तो मेगालोमेनिया, मेगालोमेनिया। अब इसमें क्या है, अ मेंटल इलनेस, एक प्रकार की दिमागी परेशानी, in which somebody has a much greater belief in their own importance और power than is reasonable. तो ही इज मेगालोमेनियाक, मतलब वो अपने आप को बहुत ही इंपॉर्टेंट समझता है, बहुत ही ज्यादा बड़ा व्यक्ति समझता है अपने आप को बहुत ही, he thinks that he is a king of somebody और उसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, वैल्यू है, ऐसे व्यक्ति को हम मेगालोमेनिया कहते हैं। तो मेगालोमेनिया होगा एक तरीके का डिक्टेटर या फिर एक तरीके का ruler. So the dictator was suffering from megalomania. जैसे ये व्यक्ति को इसको ऐसा लगता है कि एकदम राजा है कहीं का ये, तो मेगालोमेनिया क्या हो जाता है, वह व्यक्ति एक प्रकार की मेंटल समस्या जिसमें आप अपने आप को बहुत अधिक बड़ा व्यक्ति समझने लगते हैं, यद्यपि आप हैं नहीं। आप जिसमें डिक्टेटर है, जो डिक्टेटर या तानाशाह होता है उसे लगता है कि इस दुनिया का मालिक मैं ही हूँ। While that's not true, क्योंकि आज आप हो कल कोई और होगा आपकी गद्दी पे, लेकिन डिक्टेटर या तानाशाह को ऐसा लगता है। सो मेगालोमेनिया किसे कहते हैं? मेगालोमेनिया का मतलब हो जाता है जो अपने आप को बहुत ही बड़ा व्यक्ति समझता है, who thinks that he is of great importance while he is not. Next है हमारा निम्फ। इंपॉर्टेंट वर्ड है, ध्यान रखेंगे, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछा गया है। निम्फ मतलब होता है ब्राइड और मेनिया मतलब पागलपन। तो निम्फोमेनियाक मतलब हो जाता है a person, a women with uncontrollable excessive sexual desire. तो nymphomania is a is a woman who is who is of excessive sexual desire is called nymphomaniac. ठीक है, so nymphomania, a woman with uncontrollable और excessive sexual desire is called nymphomania. Nymph मतलब हो जाता है आपका अ ब्राइड, अ वुमन, और मेनिया मतलब पागलपन। सो निम्फोमेनिया का वर्ड मतलब हो जाता है women who is has uh, excessive sexual desire is called nymphomania. So Lucia was known nymphomaniac in Paris in the 30s. अगला है सेटायरोज, मतलब सेटिस्फाइज से रिलेटेड है, मेनिया मतलब पागलपन। तो सेटायरोमेनिया मतलब हो जाता है excessive sexual desire in men. ठीक है, excessive sexual desire in men is called satyromania. And nymphomania क्या है? Nymphomania is excessive sexual desire in women, और ऑन द कॉन्ट्रेरी अगर आप मेन की बात करोगे तो what will be it, satyromania. ठीक है, सो सेटायरोमेनिया का मतलब हो जाता है आपका excessive sexual desire in men. ठीक है, so satyromania means excessive sexual desire in men and nymphomania is excessive sexual desire in women. ठीक है, तो लेशिवियस, लेचरस मैन उसे कहेंगे, एंटोनिम डिसेंट, फ्रेंडली या जेनरस पर्सन हो जाएगा। The film tells the story of a satyromaniac, adjective हो जाता है सेटारियस, सेटेरियासिस। ठीक है, अगला वर्ड है क्लॉस्ट्रम। क्लॉस्ट्रम मतलब होता है एनक्लोज्ड, फोबिया का मतलब होता है फियर। ठीक, दोनों को मिला दो, वर्ड बनता है क्लॉस्ट्रोफोबिया।
क्लॉस्ट्रोफोबिया का मतलब हो जाता है आपका extreme fear of being in small confined place, the unpleasant feeling that is that a person gets in a situation with which restricts them. तो क्लॉस्ट्रोफोबिया ऐसी सिचुएशन को कहते हैं जिसमें आप ना कम जगह में यदि आप हो तो आपको बहुत ही डर लगता है, ठीक है। जैसे अगर आपने जाकिर खान का हक से सिंगल देखा हो अमेजन प्राइम पे, तो उसमें एक जोक है, उसमें जाकिर खान की जो गर्लफ्रेंड है वो उससे बोलती है कि ना मुझे ना क्लॉस्ट्रोफोबिया है। तो वो कहता है कि ये क्या होता है? कहती है कि ना अगर कम जगह में ना ज्यादा लोग हो तो मुझे बहुत ही घुटन सी होने लगती है। तो वो बोलता है मुझसे उसे तो घर कहते हैं। एनीवेज, तो क्लॉस्ट्रोफोबिया बेसिकली क्या है कि आपको अगर छोटा कमरा हो, आपको बंद कर दिया जाए तो आपको डर सा लगता है, आपको घुटन सी होने लगती है। This is claustrophobia. Bathroom में अगर आप दरवाजा बंद कर लो तो आपको बहुत घुटन होने लगती है। This is claustrophobia. तो क्लॉस्ट्रोफोबिया क्या है? एक प्रकार की कंफाइंड प्लेसेस, कंफाइंड स्पेसेस से आपको बहुत डर लगता है, एकदम घबराहट होने लगती है, घुटन महसूस होने लगती है, that is claustrophobia. ठीक है, अगला है एगोरा, एग्रोरा। एग्रोरा मतलब होता है मार्केट प्लेस, ठीक है, और फियर मतलब फोबिया मतलब फियर, तो एग्रोराफोबिया मतलब हो जाता है एगोराफोबिया। एगोराफोबिया का मतलब हो जाता है फियर ऑफ पब्लिक प्लेसेस। आपको पब्लिक प्लेसेस में जाने से डर लगता है, आपको पब्लिक प्लेस में भीड़ भाड़ वाली जगह पे, ऐसी मार्केट प्लेसेस में जाने से डर लगता है, that is agoraphobia. It developed agoraphobia and couldn't leave the flat. तो एगोराफोबिया का मतलब हो जाता है जहां पे आपको पब्लिक प्लेसेस में जाने से डर लग रहा है, that is called आपका एगोराफोबिया। ठीक है, सो एगोराफोबिया हो जाता है आपका जिस जब आपको पब्लिक प्लेसेस में जाने से डर लग रहा है, सिचुएशन इन विच आपको पब्लिक प्लेसेस में जाने से डर लग रहा है, उसे कहेंगे आपका एगोराफोबिया। क्लियर? नेक्स्ट, और ये बेसिकली होता है क्यों, आपको लगता है कि एम्बेरसमेंट हो जाएगा या किसी प्रकार की कुछ हो जाएगा, उस तरीके की फीलिंग के लिए आता है। अगला है अक्रॉस। अक्रॉस मतलब होता है हाइट, ठीक है, फोबिया मतलब फियर, तो इससे बनता है एक्रोफोबिया। एक्रो मतलब हाइट, फोबिया मतलब डर। तो एक्रोफोबिया का मतलब हो गया आपको हाइट से, ऊंचाई से बहुत अधिक डर लग रहा है, that is called आपका एक्रोफोबिया। सो एगोराफोबिया हो गया पब्लिक प्लेसेस से डर, और ऊंचाई से डर को हम कहते हैं आपका, और ऊंचाई से हम कहते हैं आपका, ऊंचाई से डर को कहते हैं एक्रोफोबिया। सो एक्रोफोबिया ऊंचाई से डर है, एगोराफोबिया पब्लिक प्लेसेस से डर है, ठीक है। सो इनको याद रखना है। Alright, so many people suffer from very serious acrophobia. Acrophobic मतलब ऊंचाई से डर, जैसे इस व्यक्ति को ऊंचाई से डर लग रहा है तो एक्रोफोबिया इसे हाइट से डर लगता है, that is acrophobia. Claustrophobia confined places से, एगोराफोबिया पब्लिक प्लेसेस से डर लगता है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, let's see some more words. Icon, icon मतलब होता है अ रिलीजियस इमेज, ठीक है, धार्मिक इमेज को कहते हैं इकॉन। और क्लीन मतलब होता है टू ब्रेक, टू ब्रेक, तोड़ना, ठीक। अब इससे क्या वर्ड बनेगा? Iconoclast. मैंने बताया था Iconoclast, इकॉन आइकन से बन गया ये हमारा, मतलब हो जाता है आपका आइकॉन मतलब हो गया रिलीजियस इमेज, क्लास्ट मतलब क्लैन मतलब हो गया तोड़ना। तो आप एक धार्मिक इमेज को तोड़ रहे हैं, मूर्ति को तोड़ रहे हैं। इसीलिए मैंने आपको ये सब जब लास्ट वाले टाइम मैंने एक्सप्लेन किया था तो आपको बताया था कि मूर्ति भंजक इसे हिंदी में कहते हैं। क्यों कहते हैं मैंने बताया, पहले जब क्रिश्चियनिटी डेवलप हो रहा था तो मूर्ति को तोड़ना एक पॉपुलर बिलीफ को तोड़ना था, तो उसी सेंस में अब ये वर्ड आ जाता है। A person who criticizes popular beliefs or established customs and ideas is called iconoclast. ठीक है, सिनोनिम हो जाएगा infant, terrible, free spirit, conformer, conformist. ठीक है, so they often identify as outsider, as iconoclast, uh, as someone who doesn't quite fit. So iconoclast मतलब मूर्ति भंजक, ऐसा व्यक्ति जो पॉपुलर बिलीफ्स को तोड़ता है, पॉपुलर बिलीफ्स को ब्रेक करता है, उसे कहेंगे Iconoclast. अगला वर्ड है थियोस। थियोस मतलब होता है गॉड, भगवान, ठीक है। ए मतलब हो जाता है निगेटिव प्रीफिक्स not, ठीक। इससे वर्ड क्या बनता है? वर्ड बनता है इससे Atheist, ठीक है। वर्ड इससे बनता है हमारा Atheist. Atheist का मतलब हो जाता है somebody who denies the existence of God, जो कहता है there is no God, God नहीं है, भगवान के अस्तित्व में विश्वास नहीं रखता, उसे कहते हैं Atheist, ठीक है। So a person who denies the existence of God is called atheist, ठीक। एंटोनिम इसका हो जाता है थीस्ट। तो he openly declared himself as an atheist, यानी कि उसने अपने आप को Atheist डिक्लेयर किया कि वह भगवान के अस्तित्व में नहीं मानता। थीस्ट मतलब गॉड, ए मतलब not, who doesn't believe in the existence of God, ठीक। अब दूसरा वर्ड इससे रिलेटेड है ग्नोस्टोस। इसका नो का मतलब होता है जी एन ओ, इसका मतलब होता है टू नो, जानना, ठीक। ए मतलब नॉट, तो इससे वर्ड बनता है agnostic. It's a very important word in SSC में मल्टीपल टाइम्स पूछा गया है। एग्नोस्टिक का मतलब हो जाता है ऐसा व्यक्ति, a person who claims that they cannot have true knowledge about the existence of God but does not deny that God might exist. मतलब अग्नोस्टिक, Atheist ने तो कह दिया भगवान है ही नहीं, थीस्ट कह रहा है, लेकिन अग्नोस्टिक कह रहा है कि they might be God but we have we do not have complete knowledge about him. हो सकता है भगवान हो और हो सकता है भगवान ना हो। तो he says that we can not know about God, we can not know about the existence of God, that is called agnostic, ठीक है। सो एग्नोस्टिकल या फिर doubter. You grew up in an agnostic household and have never been able to bring yourself to believe in God. तो एग्नोस्टिसिज्म, ये इसका एग्नोस्टिसिज्म एडजेक्टिव नहीं है, एग्नोस्टिसिज्म का नाउन हो जाता है।
ठीक है, so he is an agnostic मतलब आपका नाउन है एग्नोस्टिक मतलब who believes that we can not know about God. ठीक, अब इसी से वर्ड है आपका डाया। डाया मतलब होता है थ्रू, डाया मतलब थ्रू, नो मतलब जानना, तो इसी से वर्ड बना डायग्नोसिस। डाया मतलब थ्रू, ग्नोसिस मतलब जानना, डायग्नोसिस मतलब हो गया द आर्ट और act of identifying a disease from its signs and symptoms. मरीज को देखकर, मरीज के लक्षणों को देखकर, मरीज के टेस्ट की रिपोर्ट्स को देखकर डायग्नोज करना, ये बताना कि इसे कौन सी बीमारी है, दैट इज कॉल्ड डायग्नोसिस। ठीक है, तो सिनोनिम्स हो जाते हैं diagnostician, award, call, conclusion और decision. So the diagnosis was devastating, she had cancer. ठीक है, सो डायग्नोसिस मतलब बीमारी का पता लगाना, द आर्ट ऑफ और act of identifying a disease from its signs and symptoms. ठीक है, लक्षण को देखकर बीमारी का पता लगाना क्या कहलाता है आपका डायग्नोसिस। ठीक, नो पता है, प्रो मतलब बिफोर। अब इससे दूसरा वर्ड बना प्रोग्नोसिस। प्रोग्नोसिस का मतलब हो गया कि आप ये बता रहे हो कि इस बीमारी का भविष्य कैसा है। An opinion based on medical experience of the likely development of a disease or an illness is called prognosis. ठीक है, ऑगरिंग है ऑगरी। तो right now doctor says his prognosis is good. Basically आप जब डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर आपकी बीमारी का पता लगाता है, उस प्रोसेस को कहते हैं डायग्नोसिस। जब एक बारी बीमारी का पता लग गया तो फिर उसके बाद डॉक्टर आपको कुछ टेस्ट कराने को बोलेगा, उसके बाद बीमारी का पता लग जाएगा। उसके बाद डॉक्टर ये बताएगा कि इसकी प्रोग्नोसिस कैसी है। प्रोग्नोसिस का मतलब ये बीमारी क्योरेबल है या इनक्योरेबल है, ये ये कैंसर, ये ट्यूमर बिनाइन है या मेलाइन है, ये डिसीज बिनाइन है या मेलाइन है। तो बेन मतलब अच्छा, यानी कि जो क्योरेबल है, मेलाइन है मतलब जिसे क्योर नहीं किया जा सकता। ठीक है, so your diagnosis is the flu, ये पता है चला है कि आपको फ्लू है। Your prognosis is full of recovery after lots of rest, यानी कि आपकी प्रोग्नोसिस ये है कि आपका ये बीमारी ठीक हो जाएगी but after a lot of rest. ठीक है, तो बेसिकली डायग्नोसिस और प्रोग्नोसिस में थोड़ा सा डिफरेंस देख लेते हैं। It's an identification of the disease by via examination and it is it follows a diagnosis, it's a prediction of its course and treatment कि भविष्य में बीमारी कैसी होने वाली है, ठीक होगी नहीं होगी इसके बारे में। ठीक, थियोस मतलब गॉड और मोनोस मतलब वन। इससे वर्ड क्या बनेगा? Monotheism. Monotheism means belief that there is only one God, यानी कि या भरोसा या बिलीफ कि दुनिया में सिर्फ एक ही भगवान है, एक ही ईश्वर है, दैट इज मोनोथिज्म। तो मोनो मतलब एक, थिज्म मतलब भरोसा, मोनोथिज्म हो गया एक, एक ईश्वरवाद। ठीक है, एक ईश्वरवाद is called monotheism. In my church we believe in monotheism, the idea of a solitary God. ठीक है, मतलब हम एक ईश्वर में विश्वास रखते हैं कि there is only one God, that is called monotheism. ठीक है।
थियोस मतलब गॉड, पॉली मतलब मैनी, तो इससे वर्ड क्या बना? पॉलीथिज्म। पॉलीथिज्म मतलब the belief that there is more than one god, कि हम जैसे बहुत सारे भगवान में विश्वास रखते हैं, तो पॉलीथिज्म का मतलब हो गया कि बहुत सारे भगवान हैं, there are multiple gods, we can believe in any of them. So in mythological tales citizens pray to many gods as the result of their acceptance of polytheism. यानी माइथोलॉजिकल स्क्रिप्चर्स में बहुत सारे हमारे गॉड्स दिए गए हैं, पॉलीथिज्म को दर्शाता है, मतलब भगवान बहुत सारे हैं। ठीक है, पैन मतलब ऑल, पैन जब भी होगा मतलब हो जाएगा ऑल, थियोस मतलब गॉड, तो पैन, पैंथिज्म, पैंथिज्म का मतलब क्या हो गया? The belief that God exists in all natural things, यानी कि पैंथिस्ट जो होगा वह यह मानता है कि भगवान हर एक चीज में है, हर एक वस्तु में भगवान है, God is in everything, that is pantheism. Pan से रिलेटेड दूसरे वर्ड होते हैं कि पैन इंडिया कवरेज है, मतलब पूरे इंडिया में है। पैंडेमिक, पैंडेमिक मतलब ऐसी बीमारी जो पूरी, पूरे विश्व में फैल गई हो। एंडेमिक सबसे छोटी मतलब बीमारी जो एक रीजन में फैली है। एपिडेमिक जो एक कंट्री में फैल गई है, दैट इज एपिडेमिक। और पैंडेमिक मतलब जो पूरी दुनिया में फैली है, दैट इज आपका पैंडेमिक, जैसे कोविड नाइनटीन। तो एंडेमिक छोटे रीजन में फैलना, एपिडेमिक थोड़े बड़े रीजन में, पैंडेमिक पूरे दुनिया में फैल गई। तो पैंथिज्म मतलब हो गया in which we believe that everything has a god, भगवान कण कण में ईश्वर है, दैट इज पैंथिज्म। ठीक है, अगला है लोगोस। लोगोस मतलब साइंस या फिर स्टडी, एंड थियोस मतलब गॉड। ठीक है, तो वर्ड है हमारा थियोलॉजी। थियो मतलब गॉड, लॉजी मतलब study. The rational and systemic study of religion and its influences and of the nature of religious truth is called theology. तो थियोलॉजी बेसिकली क्या है कि आप रिलीजन के बारे में पढ़ रहे हैं, रिलीजन के लोगों पर इन्फ्लुएंस के बारे में पढ़ रहे हैं, दैट इज कॉल्ड थियोलॉजी। ठीक है, सिनोनिम हो जाएगा conversational, informal, antonym bookish, formal और लर्न्ड और लिटरेरी। ठीक है, सो थियोलॉजी मतलब हो गया the rational and systemic study of religion and its influences and the nature of, of the nature of religious truth is called आपका, uh, थियोलॉजी। ठीक है, according to Muslims, uh, theo-, Muslim theology there is only one God, यानी कि इस, uh, मुस्लिम थियोलॉजी के according there is only one God. ठीक है, सो थियोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ बेसिकली रिलीजन, आप ऐसे याद रख सकते हो। ठीक, अगला है लेचर। लेचर मतलब टू लिक। ठीक, इससे वर्ड आता है हमारा लेचर। लेचर एक ऐसा व्यक्ति, a person with strong sexual desires और in negative way, that is called lecher और लेचरस। ठीक है, इसी से एडजेक्टिव बन जाता है लेचरस, मतलब a person who has, who is too much involved in sex is called lecherous. Is thinking of women all day, what a lecher he is. ठीक है, it's a negative word, do not use it for something, some, somebody positive.
लिबिडो, ये भी मतलब निगेटिव सेंस में ही आता है। लिबिडो मतलब भी होता है pleasure, basically sexual pleasure. So libidinousness, libidinousness हो जाता है आपका, लिबिडिन, लिबिडिनस मतलब हो जाता है आप लिबिडिन, लिबिडिनस नॉट लिबिडसनेस, लिबिडिनस मतलब होता है ड्रिवन बाय लस्ट, ठीक है, जो सेक्सुअल डिजायर से ही ड्रिवन है, दैट इज आल्सो लिबिडिनस, ठीक है। Concupiscent, goatish, horny, frigid, undeserved and under sexual sex हो जाता है antonym. Powell let his libidinous imagination run away with him. अगला है आपका लेसिविया। लेसिविया मतलब वांटननेस, ठीक है। तो lasciviousness, lasciviousness is preoccupied with और एग्जिबिटिंग लस्टफुल डिजायर्स, ठीक है, बहुत ज्यादा सेक्सुअली इन्वॉल्व होना या आपका exhibiting lustful desires is called आपका लेसिवियस। सिनोनिम हो जाते हैं कोर्स, क्रूड और आपका डर्टी, एंटोनिम क्लीन और decent. So lascivious person was put in prison. तो सारे ही वर्ड जितने हमने अभी पढ़े, लेचरस, लिबिडस, लिबिडिनस और लेसिवियसनेस, तीनों ही एक सेंस में ही प्रयोग हो सकते हैं हमारे, ठीक है। तो अगला है लुब्रिकस। लुब्रिकस क्या हो जाता है? स्लिपरी, ठीक है। सो हम बाइक में क्या डालते हैं? ऑयल, लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट ऑयल डालते हैं जिससे कि जो फ्रिक्शन है पिस्टन में वो कम हो, ठीक है। सो लुब्रिना, लुब्रिक, लुब्रिशियस मतलब हो जाता है हैविंग अ स्मूथ और स्लिपरी क्वालिटी, ठीक है, बहुत ही स्मूथ या फिर स्लिपरी क्वालिटी होती है, दैट इज लुब्रिशियस, ठीक। कॉन्क्यूपिसेंट, गोटिस के वही हमने लिख दिए, ठीक है। अगला है लिसर, मतलब होता है टू बी परमिटेड, ठीक। तो लिसेंटियस भी इसी सेंस में आएगा, ये सारे शब्द एक ही कॉन्टेक्स्ट के हैं। Licentious having in a way that is considered sexually immoral, यानी कि लिसेंटियस पर्सन मतलब सेक्सुअली इमोरल तरीके से इन्वॉल्व होना, ठीक है। नेक्स्ट है ल्यूड। ल्यूड वाइल मतलब भद्दा या फिर ओछा, ठीक है। ल्यूड कमेंट किया मतलब भद्दा या ओछा। Was his lewd comment, offensive comment, बहुत खराब कमेंट, ठीक है। सजेस्टिव ऑफ और tending, tending to moral looseness is called lewd comment, ठीक है। सो ल्यूड मतलब होता है आपका।